नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
इनकम टैक्स रिटर्न भरने की टेंशन खत्म, नई ई पोर्टल पर जोड़ सकेंगे सीए। कोयला उत्पादन घटा, वित्त वित्त वर्ष में देश का कोयला उत्पादन दो प्रतिशत घटकर इकहत्तर करोड़ छह लाख टन पर।
इनकम टैक्स रिटर्न भरने में अगर आपको कोई परेशानी हो रही है तो इसके लिए कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट खोजने की जरूरत नहीं है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने आपकी ये मुश्किल आसान कर दी है। इनकम टैक्स विभाग ने 7 जून को नया ई फाइलिंग पोर्टल लॉन्च किया था। इस पोर्टल पर आईटीआर फाइलिंग या दूसरी संबंधित सेवा में सहायता के लिए अब टैक्स पेयर्स को चार्टर्ड अकाउंटेंट यानी सीए, ई रिटर्न इंटरमीडियरी, एआरआई या किसी ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव को जोड़ सकेंगे।
आप ई फाइलिंग पोर्टल पर माई सीए सर्विस का इस्तेमाल करते हुए अपने लिए किसी सीए को जोड़ और असाइन कर सकेंगे। इतना ही नहीं, आप किसी सीए को हटा भी सकते हैं या पहले से असाइन किसी सीए को वापस भी ले सकते हैं। ये चार्टर्ड अकाउंट्स की ई फाइलिंग पोर्टल पर कई तरह से आपकी मदद कर सकते हैं। Bureau report, BCN news.
पिछले हफ्ते लगातार दो कारोबार दिनों तक सोने के दाम बढ़े हैं। आज भी सोने का रेट हल्की तेजी के साथ खुला है। बीते हफ्ते ही सोना सैंतालीस हजार रुपए प्रति 10 ग्राम के ऊपर निकल गया था। आज भी ये सैंतालीस हजार रुपए के ऊपर खुला है।
शुक्रवार को सोना तीन सौ रुपए की अच्छी मजबूती के साथ सैंतालीस हजार तीन सौ रुपए के ऊपर बंद हुआ था। आज इसमें एक बेहद छोटे दायरे में कारोबार हो रहा है, लेकिन रेट्स अब भी सैंतालीस हजार तीन सौ के ऊपर बने हुए हैं। पिछले साल कोरोना संकट की वजह से लोगों ने सोने में जमकर निवेश किया था। अगस्त 2020 में एमसीएक्स पर 10 ग्राम सोने का भाव छप्पन हजार एक सौ इक्यानवे रुपए की उच्चतम स्तर पर पहुंच गया था। आज सोना अगस्त वायदा एमसीएक्स पर सैंतालीस हजार तीन सौ रुपए प्रति 10 ग्राम के लेवल पर है, यानी अब भी करीब आठ हजार नौ सौ रुपए सस्ता मिल रहा है। चांदी का सितंबर वायदा शुक्रवार को हजार रुपए प्रति किलो की अच्छी मजबूती के साथ बंद हुआ था। चांदी वायदा अब सत्तर हजार रुपए प्रति किलो के लेवल पर आ गया है। चांदी वायदा आज करीब चौसठ रुपए की मजबूती के साथ कारोबार करता दिख रहा है। चांदी का अब तक का उच्चतम स्तर उनासी हजार नौ सौ अस्सी रुपए प्रति किलो है। इस हिसाब से चांदी भी अपने उच्चतम स्तर से करीब दस हजार चार सौ अस्सी रुपए सस्ती है। आज चांदी का जुलाई वायदा उनसत्तर हजार पाँच सौ रुपए प्रति किलो पर है। Bureau report, BCN news.
देश का कोयला उत्पादन बीते वित्त वर्ष 2020 और 21 में दो दशमलव शून्य दो प्रतिशत की मामूली गिरावट के साथ इकहत्तर हजार साठ करोड़ टन रह गया है। इससे पिछले वित्त वर्ष 2019 और 20 में कोयला उत्पादन तिहत्तर दशमलव शून्य आठ करोड़ टन रहा था। कोयला मंत्रालय के 2020 और 21 के अस्थायी आंकड़ों में यह जानकारी दी गई है।
आंकड़ों के अनुसार बीते वित्त वर्ष में इकहत्तर करोड़ साठ लाख टन की कुल उत्पादन में नॉन कोकिंग कोयले का हिस्सा सड़सठ करोड़ बारह लाख टन और कोकिंग कोयले का चार करोड़ सैतालीस लाख टन रहा। देश के कुल कोयला उत्पादन में अड़सठ करोड़ उनसठ लाख टन का उत्पादन सार्वजनिक क्षेत्र ने और शेष तीन करोड़ एक लाख टन का उत्पादन निजी क्षेत्र ने किया है। बीते वित्त वर्ष 2020 और 21 में छत्तीसगढ़ ने सबसे अधिक 15 करोड़ चौरासी लाख टन का कोयला उत्पादन दर्ज किया। ओडिशा ने 15 करोड़ 41 लाख टन के उत्पादन के साथ दूसरे स्थान पर रहा। उसके बाद मध्य प्रदेश 13 करोड़ 25 लाख टन और झारखंड 11 करोड़ बयानवे लाख टन का स्थान रहा है। बीते वित्त वर्ष में झारखंड 4 करोड़ तिरालीस लाख टन के साथ सबसे बड़ा कोकिंग कोयला उत्पादन रहा। कुल कोकिंग कोयले के 4 करोड़ सैतालीस लाख टन के उत्पादन में झारखंड का हिस्सा निन्यानवे दशमलव ग्यारह प्रतिशत रहा। Bureau report, BCN news.
Corona काल में भी अमूल का बिजनेस बढ़ा है। सरकारी कंपनी जीसीएमएफएफ ने यह जानकारी दी है। वह अमूल ब्रांड नाम से दूध और उससे बने उत्पादों की बिक्री करती है। कंपनी का कारोबार वित्त वर्ष 2020 और 21 में कोविड 19 के प्रकोप के बावजूद 2 प्रतिशत बढ़कर उनचालीस हजार दो सौ करोड़ रुपए रहा।
गुजरात सहकारी दुग्ध विपणन महासंघ लिमिटेड ने वित्त वर्ष 2019 और 20 के दौरान 17 प्रतिशत की वृद्धि के साथ अड़तीस हजार पाँच सौ पचास करोड़ रुपए का राजस्व दर्ज किया था। वित्त वर्ष के दौरान बिक्री में वृद्धि की रफ्तार थोड़ी धीमी रही, लेकिन चालू वित्त वर्ष में इसमें तेजी वापस आने की उम्मीद है। बीते वित्त वर्ष में कंपनी की आइसक्रीम की बिक्री गर्मियों के दौरान लगे राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन के कारण 35 प्रतिशत घट गई थी। पाउडर दूध का कारोबार भी प्रभावित हुआ था। उन्होंने कहा कि हम प्रतिदिन 150 लाख लीटर दूध बेचते हैं। गुजरात से लगभग 60 लाख लीटर, दिल्ली एनसीआर से 35 लाख लीटर और महाराष्ट्र से 20 लाख लीटर दूध बिकता है। हम चालू वित्त वर्ष के दौरान दोहरे अंकों की उच्च वृद्धि पर लौटने की उम्मीद कर रहे हैं। Bureau report, BCN news.
Income tax department ने कहा है कि मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज या कमोडिटी एक्सचेंज के जरिए किसी भी मूल्य के शेयर या कमोडिटी खरीदने वाले व्यवसाय को लेन देन पर टीडीएस काटने की आवश्यकता नहीं होगी, भले ही उनकी कीमत 50 लाख रुपए से ज्यादा हो।
इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने 1 जुलाई 2021 से टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स के लिए यानी टीडीएस के लिए नए प्रावधान को लागू किया है, जो कि 10 करोड़ रुपए के टर्नओवर वाले व्यवसायों पर लागू होगा। ऐसे व्यवसायों को किसी निवासी को एक वित्त वर्ष में 50 लाख रुपए से अधिक के सामान की खरीदी के लिए भुगतान करते समय शून्य दशमलव एक प्रतिशत टीडीएस काटना होगा। हालांकि सीबीडीटी ने ये साफ किया है कि ये प्रावधान किसी स्टॉक एक्सचेंज के जरिए शेयर या कमोडिटी के लेन देन पर लागू नहीं होगा। टैक्स डिपार्टमेंट ने कहा है कि उन्हें इस बारे में कई अभिवेदन मिले थे, जिसमें कुछ एक्सचेंजों और क्लियरिंग कॉरपोरेशन के जरिए लेन देन के मामले में आईटी अधिनियम की धारा 1940 में शामिल टीडीएस के प्रावधानों को लागू करने में व्यवहारिक व्यवहारिक कठिनाइयां हैं, क्योंकि इस तरह के ट्रांजैक्शन में खरीदारों और विक्रेताओं के बीच कोई वन टू वन कॉन्टैक्ट नहीं है।
सीबीडीटी ने 30 जून को जारी अपने दिशा निर्देश में कहा है कि इन मुश्किलों को दूर करने के लिए यह तय किया गया है कि इनकम टैक्स की अधिनियम की धारा 194 क्यू के प्रावधान शेयरों और कमोडिटी के लेन देन पर लागू नहीं होंगे, जो मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंजों के जरिए खरीदे गए हैं या जिनको सेटल और क्लियर किसी मान्यता प्राप्त क्लियरिंग हाउस के जरिए किया गया है। आपको बता दें कि व्यवसायों की ओर से टीडीएस कटौती से संबंधित धारा 194 क्यू को 2021 और 22 के बजट में पेश किया गया था और यह 1 जुलाई 2021 से लागू हो गया है। सीबीडीटी ने यह भी साफ किया है कि केवल वो संस्थाएं जिनका पिछले वित्त वर्ष में बिजनेस से सालाना टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा होगा, सिर्फ उनको ही 50 लाख रुपए से ज्यादा की खरीद पर टीडीएस काटना होगा। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज
इनकम टैक्स रिटर्न भरने की टेंशन खत्म, नई ई पोर्टल पर जोड़ सकेंगे सीए। कोयला उत्पादन घटा, वित्त वित्त वर्ष में देश का कोयला उत्पादन दो प्रतिशत घटकर इकहत्तर करोड़ छह लाख टन पर।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।